भारत वर्ष एक प्राचीन महान सब्विताओं की जन्भूमी रही है यहां के अनूठी और न्यारी संस्कृती की महग ने पूरी दुनिया को अपनी तरफ आकरशित किया है यहां कई महान व्यक्तियों ने जन्म लिया जिनकी केर्टी गाथा दूर दूर के देशों तक फैली आज हम एक ऐसे ही व्यक्ति के जीवन के बारे में कहने जा रहे हैं आज से 480 साल पहले वर्तमान मध्य प्रदेश में सिद्धी जिले के सयाल परगना में एक गाउं गोखरा है जहां 1528 ईस्वी में ब्राहमन परिवार में एक बालक ने जन्म लिया अरे बेटी तुम्हारा बेटा तो बहुत सुन्दर है बिल्कुल जैसे पूर्णी मा का चान तुमने इसके नाम के बारे में कुछ सोचा है क्या नहीं माजी अभी तक तो कुछ भी नहीं सोचा क्या अभी ये भी मुझे ही सोचना होगा इसका क्या नाम रखे माजी महेश बेटी एक दन ये बहुत बढ़ा आदमी बनेगा और धीरे धीरे इसका नाम बहुत दूर तक फैलेगा अगर आपका अशिर्वाद रहा तो जरूर ऐसा ही होगा हाँ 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 बेटी ऐसा ही होगा लो पकड़ो और अपने लाडले का ख्याल रखना और सुनो बेटी इसकी अच्छी तरह परवरिश करना और इसे हमेशा खुश रखने की कोशिश करना धीरे धीरे महेश बड़ा होने लगा और धीरे धीरे उसकी बदमाशया भी बढ़ने लगी महेश अप इतना बड़ा हो गया था कि उसके माता पिता उसे गाउं की पाठचाला में भीजने के बारे में सूचने लगे आज मैं इसे पाठचाला लेकर ही जाओंगा मैं कोई पाठचाला नहीं जाओंगा क्या कहा नहीं जाओगे अब बहुत हो गई मनमानी ब्रामर के घर जनम लेकर बिना पढ़े लिखे रहोगे अब बस भी करो और मत डाटो ठीक है मैं देखती हूं ठीक है तुम ही देखो नहीं नहीं रो मत मेरी बात सुनो मुझे बताओ तुम पाठ्षाला क्यों नहीं जाना मैंने सुना है पाठ्षाला में गुरु जी ताटते हैं और मारते भी है अरे वो उन्हें मारते हैं जो पढ़ते लिखते नहीं है सिर्फ बदमाशी करते रहते हैं अगर तुम बदमाशी नहीं करोगे खूब पढ़ोगे लिखोगे तो गुरु जी तुम्हें नहीं डाटे अग्ले तिन से कभी नहीं जाओंगा सुटा है लेकिन पहले तुम जाकर देखो तो सही ठीग मा जाता हूं चलो बाबा हाहाँ चलो जल्डी चलो बहुत देर हो चुकी है किम्तु पार्चाला जाकर महेश की शरार कम नहीं हुई और एक देन दो एकम दो दो दुली चार दो त्याई छे दो जो एकार दो मंधे दाई दो दो आजे कारा दो जो अरी चारा दो अर्गी लो नहीं हुई दो जो रहा कारा दो दिया भी दो एकम दो दो दुली चार बदमाश कहीं के यह क्या शेतानी कर रहे हो तुम लोग कहा है महेश कहा है महेश महेश जल्दी इधर आओ यह सब यहां रखो बदमाश कहीं के तुम बहुत शेतानी करते हो गुरुजी आगे से ऐसा नहीं करूँगा आपका हाथ गंदा हो जाएगा क्या बोला मेरा हाथ गंदा हो जाएगा कर रात को थंडे पानी से स्नान करने से कान पक गया है खीचेंगे तो आपके हाथ में ची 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 आपना हाथ आगे करो आगे करो हाथ बढ़ाओ आपके अपके हैं परीम ली तो लोगे हाथ चुच ओछ आओ जाओ से आपके हाथ बोलो बोलो देखा, देखा कितना मारा मुझे, एक तो मेरी सारी इमलिया ले ली, और छड़ी से मारा भी, कितनी महनल से इकटी की थी मैंने, सब की सब ले ली, हाँ सब ले ली, हाँ, हम सब मिलकर अचार बनाते हैं, कैसे गुरुजी है, खुद पाठशाला में आकर सोते रहते हैं, तो क्या उनके गलती नहीं, उनको मज़ा चखाना होगा, हैं, हाँ, जरूर, पर कैसे, सुनो, सब ध्यान से सुनो, कल सुबह हम, मत्य करया हम, प्यूर, यह, प्यूरू, यह, पाठ्दो ड्यूर, प्यूरू, जरूर, जरौरू, बह्यूरू ट्सक्वरू वीदके के मुझे बहुत मसा आ रहा है अरे स्टी खीच के रख़ एफ याल पचो मैसे कोई आ रहा है कौन आ रहा है अरे बचाओ मुझा बचाओ कोई बचाओ यहां से भागो सब चलो चलो सब भागो चलो जंदी चलो बचाओ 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 कोई बचाओ मुझे किया हुआ इतना चला क्यो रहे है क्यो क्यो नहीं चिलाओ पहले ही कोई कम मुसीबत है पानी की कमी से एक तो पहले ही फसल सूक रही है कोई है अरे कोई है क्या आप शिवदत घर में है कोई आपको बाहर बुला रहा है जाए जाकर देखे कौन है तो तुम घर में थे चलो जाने अब क्या होने वाला है अरे बाबा को जमीदार का लाठी वाला ले जा रहा है कोई खास बात है क्या ज़रूर जमीदार बाबु के घर ले जा रहा है चलो तू देखे अप्राणा मालिक ओहो शिवदत क्या बात है इस बार का लगान कहा है मालिक इस बार तो बरसात हुई ही नहीं सारा का सारा धान मिट्टी में ही सूख किया तो हम क्या करें अरे सुनाए इस बार धान तो तुमारे यां बड़ा अच्छा हुआ है हाँ मालिक हुआ तो बहुत अच्छा था लेकिन बारिश ना होने की वज़ा से पूरा धान सूख किया तो मैं क्या करूँ मुझे तो मेरा लगान चाहिए सुन अगले साथ दिन के अंदर मेरा लगान मिल जाना चाहिए नहीं तो तुम्हारी जमीन में रख लूँगा यह यह आप क्या कह रहे हैं मालिक बिना जमीन के तो हम मर जाएंगे मरूगे मरूगे हुआ है चुप रहा है दया करो दया करो मालिक दया करो जा जा अब ज्यादा मत बोल मालिक ऐसा मत करो मालिक मेरी जमीन ही सब कुछ है बिना जमीन के हम खाएंगे क्या मालिक दया करो दया क करो लगान तो तुम्हें देना ही पड़ेगा कुछ तो करना पड़ेगा लेकिन क्या करूं समझ में नहीं आ रहा कितना अच्छा कटल है आज रात को सब चुरा लेंगे हा भाई लेकिन सब को सो तो जाने दो कल बाजार में जाके सारे कटल बेच डालेंगे ए ए सुनून सुनून मुझे एक कटल घर ले जाना है मेरी पत्नी को बहुत पसंद है नहीं ले गया तो मुझे चोड़ेगी नहीं बेटा महेश महेश कहा हो है कहा वो घर आया कहा इधर उधर घूमता रहता है वो इतनी रात बीते यह आप क्या कह रहे हैं वो तो आज जल्दी घर आ गया है बेटा महेश यहां आओ तो आया हम बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा अगर मैं पिछले कमरे में गया तो हां भाबा होंगे यह अवस कहां से आ रही है बेटा महेश जल्दी आओ हां अभी हाया मा ए URL ऌसनो sãoляются मेरी बात तो सुनो लगता है सब सो गये हैं चलो चलो सब तोड लेते जायोग características अभी लगता है सब जाग रहे हैं इकनी जल्दबाजी क्यों कर रहे हैं अभी तो पूरी रात बाकी है सरा रुको अब आएगा मज़ा जमीडार के लगान का इंतिजाम समझो हो ही गया Uhh, कहां थे अब तक तुम महेश तुम्हे खाना नहीं खाना है क्या हाँ دो दो जल्दी खाना दो यह हिलो बेटा आज जी भर कर खालो कल क्या होगा किसे पता कोई चिंता करने की ज़रूद नहीं है मा सब कुछ ठीक हो जाएगा कैसे सब ठीक हो जाएगा और कौन करेगा ये सब कुछ क्या तुम करोगे हाँ मैं ही मा क्या हुआ क्या तुम मुझे दो थेले दे सकती हो थेले तुम थेलो का क्या करोगे किसी को फिर तंग करोगे क्या कहीं बाकसे फल तो चोरी नहीं करोगे ना मा ना लाओ ना मा दो थैले अच्छा अच्छा देती हूँ ए चलो चलो ऐसा लगता है कि सब सोगए है चलो चोरी करें चलो चलो अब चल सकते हैं चलो चलो अरे क्या हुआ अरे क्या हुआ ठीक से चल भी नहीं पाते ओ मर गया मर गया अरे चोप रहना चिल्ला क्यों रहा है शोर मत कर वाँ दोनो थैलियां तो भर चुकी है अब उनको मज़ा चखाऊंगा आज मुझसे पाला पड़ा है उनका कितना भारी है कितना भारी है इतना भारी कि मुझसे उठाया नहीं जा रहा लेकिन इतने में भी नहीं होगा सच्ची धन समपत्ति कौन रखता है घर में चोल डाक्को को पता चल गया तो को छोड़ेगा थोड़ी ना बाबा ठीकी कहते है धन से भरी दोनों ठैलियों को कुए में डाल देते हैं फिर हमें जब भी ज़रूरत होगी तो आराम से दोनों ठैलियों को निकाल लेंगे हम बस अब चिंता नहीं चोड़ दो कैट तो जानी नहीं पाएंगे कि हमारे पास इतनी धन समपत्य है वो तो कभी कुए में कुदी नहीं पाएंगे छिलो अब जाकर भाबा को बोल दीता हूं सब धन समपत्य पहले में भरकर कुए में डाल दी है उफ कितनी रात हो गई है अब चलो हम लोग चल कर कुवे से वो धंकी बूरिया निकाल लेते हैं हाँ चलो चलो लेकिन कटाहल थर तरिक्ये भूल जाओ कटाहल को अरे चलो चलो कुवे में बोरिया हैं पहले उनको निकाल लेते हैं हाँ चलो चलो अरे बाबरे पानी तो बहुत गहरा है कुवे में पानी तो बहुत है, नीचे से थेलिया किस तरहे निकालेंगे, अरे अब ज्यादा देर मत करो, बाल्टियां ले आओ, पूरा पानी निकाल लेते हैं कुवे से, ऐसा करने से कुवा खाली हो जाएगा, फिर हम थेलिया निकाल लेंगे, एक ही रात में अमीरो जाएं आहे चलो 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 अब ज्यादा देर मत करो चलो सेल अ बंदर मेंसफ करो अपनी आटनाप उनी हुँछ शे क्नी कि आटनाता री bending वाहद की ऑाहद कि अ कि अ ज SARओ टना खब न छैंत बंदर नहें वहहोंगान के अजिए कि असर फजिए बनार प्राप्ड़ प्राप्लिक सता और अा ख थाई्ट नहें? अब और नहीं किया जाता यह नहीं हो सकता इस गुए का पूरा का पूरा पानी इस चोटी बाल्टी से मैं कैसे निकालेंगे अरे होगा होगा जरूर होगा तुम लोग ज्यादा बाते मत करो अपने हाथ चलाओ अरे बापरे और पानी नहीं अब नहीं सुनून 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 इससे न कटहल चुराना ज्यादा आसान था यह देखो यह देखो भोर हो गई चलो चलो अब धन संपत्ति तो मिलेगी नहीं अगर लोगों ने देख लिया तो मुसीबात अलग हो जाएगी अहां चलो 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 ठीक ही कहते हो सारी रात मानी खिशते खिशते मेरे तो दोनों हादी अकण गए और वो कटहल खाली हाथ गया तो मेरी पत्नी आज मुझे छोड़ने वाली नहीं है कटहल तुम्हें ही मुभाराख हो हम तो यहां से बागते है अरे ठेरो ठेरो मुझे अकेला छोड़कर मत जाओ आज भी बारिश नहीं हुई आसमान एक दम साफ है यह क्या हुआ बारिश तो हुई नहीं फिर भी खेतों में इतना पानी कहां से आया यह सारा पानी कुवे से ही आया है है कुवे से लिकिट कैसे यह सब तुम्हारे लाजले बेटे की कारण हुआ है यह सब इसी ने किया है हाँ आज हमारे महेश के कारण जमेंदार के दुष्ट हातों से हमारी जमीन बजगई हुआ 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 अरे जल्दी करो महेश वर्णा कोई देख लेगा अरे क्या कर रहा है जरा दूसरों की बाद भी सुना कर उसे कितनी बार कहा है अरे हाथ से नीम्बू तोड़ना बड़ा मुश्किल होता है पेड़ पर कौन है अरे बाबा अरे चोर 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 अरे कहा कहा अरे कहा है चोर अरे भागो भागो जल्दी निकलो क्या उसे अकेला जोन कर भागेंगे यह देखो क्या कर रहा है मेरे पेड़ के सारे नीम्बू तोड़ लिए अरे पेड़ नीचे उत्रो नीचे उत्रो तु नीचे उत्रो अरे जल्दी नीचे उत्रो नहीं तो मैं तुम्हें बहुत मारूँगा बदमाज चोर कहींगे अब तो बस अब को लाएगी अब हमारा क्या होगा आज आज हम सारे पकड़े जाएंगे इस तरह क्या देख रहे हो चोरी कर रहे थे न अब नीचे उत्रो मैं तुम्हें सबक सिखाता हूँ चलो नीचे उत्रो ए चोर सारे नीवू दे बरना आज तेर अब मैं तुम्हें चोरी करने की सजा दूंगा समझे चलो जल्दी उत्रो सुनाई नहीं देता क्या अरे देखो देखो सब लोग मेरे पेड़ के सारे नीम्बू तोड़ लिये हैं बगवान एक ही तो नीम्बू लिया है और कह रही है सारे नीम्बू ले लिये अच्छा ए एक बार यहां से निकल जाए फिर हम सारे नीम्बू तोड़ ले जाएंगे अरे कहां गये सब लोग चोर चोर को आरे ये सब कहां से आ गए है ये लो आँ चलो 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 बागो यहां से चलो चलो भागो अरे अरे वो देखो मेरे पेड़ के सारे नीमू लेकर भाग गए है भगवान कहा गया मैंने पेड़ के सारे नीमू लेकर चले गए अब फिर क्यों रो रही है जलो चलो यहां से बड़ी मुश्किल से जान बची तुम क्या कहते हो हां महेश तुम ठीक कहते हो अगर पकड़े जाते तो अरे छोड़ो चलो आज हम सब जम के नीमू खाएंगे क्यों रे नमक मिर्च लाया है ना हा लाया हो ना सुनिये मालिक सोना मिलेगा मालिक उस जमीन नहीं सोना है एक बार वो हाथ में आ जाये मालिक फिर देखिएगा अच्छा दाम कितना हो गा उसका आप चाहे उसका जितना दाम देदे मालिक लेकिन हरी माधव मानने वाला नहीं है क्या कहा नहीं मानेगा जरूर माने गावो कैसे मालिक सुनों ध्यान से सुनों अरे कहां हो भागिवान जरा जल्दी करो मुझे बहुत भूख लगी है पता है न कल सुबे जल्दी उठके निकलना है अरे सुबे सुबे कहा जाना है हमको खेत में और कहां सारे निम्बू तोड लेंगे उसके बाद बाजार में जाकर उन निम्वों को बेच दूँगा अब और जादा दिन नहीं ठैर सकते आज कल यहां चोरियां बहुत हो रही है उनका बस चले तो वो एक भी निम्वों नहीं छोड़ेंगे ठीक कहते हो तुम, चलो अब खाना खालो ठीक है तो कल सुबह उठकर सारे निम्वों तोड़ लेंगे अब इतनी राप गए कौन आया होगा अरे कोई नहीं, शायद हवा से बजा होगा खाओ खाओ, तुम आराम से खाओ अरे नहीं, शायद दर्वाजे पर कोई है, तुम जाकर देखो ओफो, कौन है, आ रही हूँ बाबा अब चिल्ला क्यों रही हो, जल्दी जाकर देखो कौन आया है आती हूँ, आती हूँ, पदा नहीं कौन है इस वेक्ट कौन हो सकता है इस वेक्ट ग्रोश अरे भाग्यवान, कौन आया है अरे तुम गिरी कैसे, क्या हो गया तुम्हें अरे भभभभभूर सुनो हरी माधा, इस घर को छोड़के चले जा नहीं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा अरे ये क्या, बाप रे बाप, ये कौन सी मुसीबत है अब बाप दादा का घर छोड़कर, इस उम्र में हम लोग कहा जाएंगे आज ये घर छोड़कर चले जाओ, संधे, नहीं तो, कल मैं फिर आओंगा और तुने ये बात किसी और को बताई ना, तो तुम्हारे लिए बहुत बुरा होगा, संधे ए भगवान, हमारी रक्षा करो ए भगवान, अब हमारा क्या होगा, तुम्हें ये बात गाओंवालों को बता देनी चाहिए थी अरे नहीं, नहीं, पागल हो क्या, अरे वो भूत हम लोगों को नहीं छोड़ेगा तो अब क्या होगा, क्या ये सब छोड़ कर भागना होगा हमें नहीं, भागिवान, हम कहीं नहीं जाएंगे, तुम डरो नहीं, मुझे तो लगता है, ये जरूर किसी की शरारत है कोई निम्मू के लालच में आया होगा हम आज ही सारे निम्मू तोड़ लेंगे, फिर देखना कोई नहीं आएगा शाहिद तुम ठीक है रहे हो, उमीद है ऐसा ही हो हाँ, अब कोई फिक्र नहीं है भागिवान ये सारे निम्मू बाजार में जाकर मैं बेच दूँगा उसके बाद वो भूत आएगा, खाली पेड देखेगा और राम-राम करता हुआ चुप-चाप चला जायेगा अब मैं जाता हूं भागिवान इन्हें बेच आता हूं सम्हल कर जाना जी और जल्दी आने की कोशिश करना कहीं जाधा दे न लगाना तुम चिंता मत करो, मैं अभी गया और अभी आया देवी इनकी रक्षा करना देखा न भागिवान, सारे निम्बू बेच के हमें बहुत अच्छी खासी आमदनी हुई है तुम क्या कहती हो? अगर पेड की देखभाल नहीं करते तो हम ये दिन नहीं देख पाते ये बात तुमने पते की कही भागिवान जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है और हाँ, देख लिया न भागिवान आज भूत महाशे भी नहीं आये ठीक कह रहे हो तुम आज अगर वो आ भी जाएगा तो एक भी नीवन नहीं मिलेगा उसे डून डून कर वापस चला जाएगा मैं हूँ मैं हूँ हरी मादाओ मैं हूँ तुम अभी तड़ घर छोड़के नहीं गए अब तुम देखो मैं क्या करता हूँ ए भगवान भेर आगया बढ़ जाओ जय हत्मान के आनमुन सागर जय कभी सति हु लोको जागर राम दूत अतुलित बल्धामा अन्यनि पुत्रपमान सुतनामा महावीर भिकरम बजनंगी अब यह नहीं रह सकता एक पल भी नहीं हमें जाना ही होगा अरे घर बचाने के लिए अपनी जान दे दे क्या? नहीं ऐसा नहीं हो सकता महेश महेश क्या हुआ? थोड़ी जल्दी करो ना अटा हो अब क्या करे? इसके सिवा कोई चारा भी नहीं है ओहो कहा थे अब तर? चलो, जल्दी चलो कितनी देर हो गई है आज ओ, आज तो बहुत देर हो गई घर पहुँचने के लिए चार कोस और चलना है पता नहीं तुम कब समझो गई ये सब अरे पाप रे पाप, अब यही करना होगा इससे कम से कम अपनी जान तो बच जाएगी क्या रे हरी, क्या हो रहा है मर गए, मैं थोड़ी देर में आता हूँ बबा कहा जा रहे हो, अब कहा आप बस हरी चार्चर के साथ बात कीजिए न मैं थोड़ी देर में आता हूँ क्या हुआ, बात क्या है अरे नहीं, कुछ नहीं कुछ नहीं, लेकिन तुम तो बहुत परिशान लग रहे हो, अरे मुझे बताओ तो, बताता हूँ, लेकिन किसी को बताना नहीं, अच्छा भाई नहीं बताओंगा, बता, मेरे घर पर हर रात में एक भूत आया करता है, और हमें परिशान करता है, भूत, बेवकूफ कहीं के, बहुत घर पर क्या कर रहा है तुम्हें विश्वास नहीं अरे मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ कहता है घर छोड़ कर चले जाओ वरना तुम लोगों की खैर नहीं यह जरूर तुम्हारे नीमबू के लिए हो रहा है टेहरो महेश को बुलाता हूँ हो नहो यह उसी की बदमाशी होगी महेश अरे नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है ये सब नीमबू के लिए नहीं हो रहा सारे के सारे नीमबू मैंने कल सुबह ही तोड़ लिये थे और उन्हें वाजार में जाकर बेच भी दिया था मात सब ठीक हो जाएगा दो दिन और इंतिजार करो फिर तुम देखना मैं क्या करता हूँ भूत देखना पड़ेगा कैसा है ये भूत आज राट कोई देखूंगा आज तक अभी भूत देखा नहीं हरी चाचा ओ हरी चाचा अरे रावाज आ रही है जी ये भूत तो हरी चाचा के नाम की आवाज भी दे रहा है अब क्या होगा है भगवान अरे भाग्यवान जड़ा चुप रहो नाम हरी चाचा ओ हरी चाचा कौन है कौन है मैं महेश इतनी रात गए क्या चाहिए कुछ नहीं बस भूत देखने आया हूँ क्या कहाँ ठीक है तुम अंदर आओ भूत कहाँ है भूत लगता है आज भूत नहीं आएगा तुम सोजाओ हाँ हाँ ठीक कहते हैं क्यों हरी मादाओ अभी तक तुमने ठाल खाली नहीं किया वह आ गया वह भूत आ गया लगता है आज वह भूत हमें मारी डालेगा अहो चुप रहो तुम मैं देखता हूं ओ हरी तहां हो तुम बहर आते हो या मैं अंदर आओ अच्छा तो ये बात है ठेरो अभी मज़ा चखाता हूं क्या हुआ इतनी सुबह सुबह क्यों बुलाया हमें बोलो बोलो जल्दी बोलो अरे रुको तो नहीं सुनो तो जरा जो गहना हो जल्दी को हो ना अच्छा एसा हो सुनो जैसा मैंने कहा वैसा ही करना तुम लोग जैसा कहां बैसा होगा हां हां तुम बिलकुल जिन्दा मत करो तो अ आज रात को ही समझे कहां हो हरी तुम आज भी नहीं गए रुको आज मैं तुमारा सिर तोड़ता हूं मुझे बहुत डर लग रहा है मैं आज की रात ये हमें छोड़ने वाला नहीं है चुप रही है अब आस क्यों कर रहे हैं अब मैं अंदर आ रहा हूं अब मैं तुम्हारा सिर तोड़ डालोगा तुम उसका सर तोड़ दो तो हम बड़े आराम से खाएंगे अब मैं अब मैं अब मैं अब मैं रहे है अब मैं आस क्या है अब मैं पुझेंघ बड़े एंवाह देखा तुम लोगों ने ये सब महेश की करामात है महेश की वज़े से ही तुम दोनों की जमीन जमीनदार के हाथों में जाने से बच गई बेटा महेश ये लो बेटा खाओ बेटा नीबू खाओ हमारे पेड़ के नीबू बहुत अच्छे और मीठे होते हैं लो चको महेश बहुत रात हो गई है बेटा खिड़की बन करो और सो जाओ अब ही आ रहा हूँ बापरी गाओ में दकैती हो रही है क्या सच में हां महेश रात दिन बस सपने देखते और कुछ भी बूलते हूँ चलो अब सोने चलो बहुत रात हो गई है हां चलता हूँ अरे कहां है सब सुझ रहे हो हम तो लुट गए परबाद हो गए हां यह क्या चलो तो चलो तो देखें वहां क्या हुआ है नहीं नहीं वहां नहीं जाएंगे मुझे बहुत रहा है हट बुद्धू अभी क्यों डर रहा है अभी तो दिन भी निकर लाया है बहुत सारे लोग है चलो चलो जा कर देखते हैं क्या हुआ है थेख जैसा तुमको इनके घर में क्या हुआ है चाचा कल रात इनके घर में डाका पड़ा था बेटा डाकू लोग सब कुछ लूट कर ले गए हम सच में अच्छ तो कर रात में अच मैंने सही देखा था लेकिन माने मेरी बात पे विश्वास ही नहीं किया ए बच्चे लोग तुम लोग यहां क्या कर रहे हो हाँ जाओ भागो यहां से चलो चलो निकलो यहां से हम लोग तो बस देखने आए थे क्या यहां कोई तमाशा चल रहा है यो देखने आए थे महें अ जानती हो कल रत्म सेन के घर में ढाका पड़ा था यह क्या कह रहे हैं इसका मतलब कल महेश ने बिल्कुल सही देखा था तुमने क्या देखा था महेश कल रात में जब मैं सोने जा रहा था तो देखा कि हमारे गाउं की नदी के उस पार कुछ लोग मशाल लेकर भाग रहे थे इतने दिनों से गाउं पर जमीदार का अत्याचार क्या कम था जो अब उसके साथ डखैद भी मिल गए हे भगवान ना जाने अब क्या होगा अब आप ये सब चिंता छोड़िये अब हम कर भी क्या सकते हैं चलिए आप खाना खा लीजिए अरे सेट जी आप यहाँ बोलिए क्या बात है आप कैसे हैं अरे ठीक नहीं है शुदत कुछ भी ठीक नहीं है एक बहुत बड़ी समस्या में फंस गया हूँ इसलिए आपके पास आया हूँ समस्या? कैसी समस्या? फिर आम के पेड़ को लेकर जगड़ा हुआ क्या? अरे नहीं नहीं वो समस्या नहीं है कल रात मेरे घर में डाका पढ़ने वाला है इसलिए मैं आपके पास सलाह लेने के लिए आया हूँ क्या कह रहे हैं आप? किस ने बोला? ये खबर आपको पहले कैसे पता चल गई? कल रात को रत्न सेन के घर में डाकेट लोग जा रहे थे न तो मेरे घर पर चूने से निशान लगा कर गए हैं वो तो तुमने ये बात जमीदार साब से जा कर बताई क्या? नहीं वो तो नहीं बताई अच्छा पहले तुम जमीदार साब को बताओ फिर देखो क्या होता है अच्छा ठीक है अब आप कह रहे हैं तो मैं वो भी करके देख लेता हूँ अच्छा तो फिर मैं चलू? हाँ ठीक है जाओ जाओ और क्या हुआ वहाँ ये भी बताना ठीक है शुर्दत जी अरे चाचा आप कहा जा रहे हैं अरे बेटा महेश तुम यहां क्या कर रहे हो मैं आम खा रहा हूँ चाचा पर आप इतने जल्दबाजी में कहा जा रहे हैं जमीदार बाबू के पास जमीदार बाबू के पास लेकिन क्यों अचानक जमीदार बाबू के पास क्यों अरे घूमने थोड़े ही जा रहा हूँ मैं वहाँ पर अपनी समस्या को सुलजाने के लिए जा रहा हूँ लो तुम्हारे साथ बातों बातों में कहीं देर न हो जाए चलता हूँ बेटा महेश क्यों वैश, तुम अके लिए यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कुछ नहीं, तुम लोगों का इंतिजार करते करते यहाँ वक्त काट रहा हूँ क्या रे, रामु कहा है? उसकी तबियत ठीक नहीं, इसलिए नहीं आया कल मैं उसे बार-बार बोल रहा था, कि बारिश में मत भीगना लो, अब पढ़ गया ना बीमार? इह, नीलू के बगीचे में बड़े-बड़े बेल लगे हैं चल, उसमें से एक बड़ा बेल लेकर खेलते हैं अरे बापरे, बेल तो बहुत सक्तोत हैं पो क्या हुआ, सक्त को नरम करने का तरीका मैं अच्छे तरह डानता हूँ, तो चलो हाँ, हाँ, चलते हैं अरे महेश, मोटू ने मुझे बताया कि कल हमारे गाव में डकेती हुई है हाँ, तुमने सही सुना है उस बड़े रहिस रदन सिंग के घर में डाका पड़ा है ओह, बहुत बुरा हुआ सर्फत नहीं नहीं हरी महेश ने कल डकेतों को गाव में आते हुए भी देखा था हाँ, ये बहुत लंबी कहानी है चल, चलते हुए तुम्हें बताता हूँ हाँ, यहीं सही है हम चलते-चलते सुन लेंगे कल रात में मैं जब सोने जा रहा था तो देखा, दूर नदी के किनारे पर बहुत सारी मशाले जल रही थी हिल रही थी बाप रे, हमारे गाव में डकेती ये सुनकर मुझे आश्यर्य हुआ सोचने वाली बात है ये बहुत बड़ी मुसीबत है हाँ, चलो दोस्तों जल्दी से खेल खतम करके घर चलते हैं क्या पता, आज कहीं फिर से डाकु आ गए तो हाँ, हाँ, सच कहा वहाँ देखो, नीलू का बगीचा आ गया लेकिन, नीलू कहा है? अरे, वो रहा नीलू नीलू, ए नीलू क्या हुआ महेश भाईया? सुन, तेरे बगीचे से एक बड़ा वाला बेल तोड़कर ले लू क्या? क्या करोगे बेल का? हम लोग उस्ते गहलेंगे इससे अच्छा, चलो सब मिलकर पतंग उड़ाते हैं पर पतंग कहा मिलेगी? मेरे पास है ना पिताजी ने लाकर दी है ये देखो, मांजा और ये देखो, पतंग लेक दिन, क्या तो मुझे उड़ाने दोगे? क्यों नहीं उड़ाने दूँगा? सब को उड़ाने दूँगा पर कहां उड़ाओगे? वही तो, नीचे जो खाली जगा है वही उड़ाएंगे ए, चलो आज तो हम लोग पतंग ही उड़ाते हैं ठीक है, चलते हैं रोज-रोज गेन से खिलना मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लगता यही पर, ये जगा थोड़ी से खाली है ठीक है, यहाँ पर पेड़ की डाल भी नहीं है पतंग उड़ाने के लिए ये अच्छी जगा है हाँ, देदे, पहले मुझे पतंग उड़ाने दे मुझे जल्दी घर वापस भी तो जाना है ना क्या हुआ मोटू भाईया, इतने जल्दी घर क्यों जाना है? क्या का, तुम्हें नहीं पता, अरे गाओं में कर रात को डखेती हुई थी क्या खेरे हो तुम, मा, ओ मा अरे, मा और पिताजी को क्यों बुला रहा है भाईया, तुम जानते हो, आज मा बता रही थी डाकू लोग बच्चों को उठा ले जाते हैं और मार डालते हैं जब तक महेश भाईया है, तुम फिक्र मत करना चलो, अब पतंग दो, ये लो हट, इस पतंग को क्या होगा? ए नीलू, पतंग तुई पकर और महेश भाईया को फिर की दे दे हाँ, ठीक कहा, लटाई मुझे दो, ये लो महेश भाईया हाँ, ला दे, जा, अब तु पतंग उड़ा नहीं, मैंने ही जाओंगा, डाकू आ जाएंगे लो, अब इसकी सुन लो ये मोटो भी ना, बच्चे के सामने कुछ भी बोल दिया सही कहा, डरा दिया ना इसे अरे, ये क्या, मैंने ऐसा क्या कह दिया क्यों, तुमने ही तो कहा था कि गाओं में डाका पड़ा था लो, सुन लिया ना अरे, अभी क्या डगेद वहाँ पे घरे हैं, जो तुमें लेकर भाग जाएंगे ए, बात क्यूं बढ़ा रहा है, इस से अच्छा तो तू पतंग ही उडा ले हाँ, हाँ, छोड़ो आर उपर, आर उपर उडा महश भाईया आर उपर उडा महश भाईया हाँ, उडाता हूँ, तुम बस देखते जाओ भाईया, सुनो, ये फिरकी मुझे दे दो ये लो महश भाईया, वो देखो, वो लाल वाली पतंग है न, उसे काट दो हाँ, तु ढील तो दे ए महेश, इस पतंग को मैं काटूंगा नई, नई, मैं काटूंगा हाँ, अच्छा, अच्छा, ठीक है ले, आजा, आजा, पकड़ ले अरे, बाप रे, मैं गिर गया अरे, उठो, उठो, उठो ए मोटे, धका क्यों मारा? ऐसा ही करूंगा महेश तो पहले डोर मुझे देने वाला था फिर तू क्यों आगे बढ़ा? नहीं, मुझे दे रहा था ऐसा नहीं होगा मैं कह देता हूँ, पहले डोर मुझे ही देगा महेश ए, ए महेश, बोल ला पहले मुझे ही देगा न ए दूर हट जा महेश पहले मुझे ही देगा डोर अरे, अरे, बाजू हट जा क्यों रही हो? मेरी पतंग मेरी पतंग कट जाएगी मेरी पतंग कट गए मेरी पतंग कट गए मेरी पतंग क्या हो रहा है तो क्या हो रहा है कि क्राकसर निलु की मा आ रहा है मा देखो न महेश भाया ने मेरी पतंग कट्वा दी कहा गए है वो बतमाश बता बता बहु के भांग telescope dieses सब भाग रहा हैं मेरी पतंग कट्वांकर बाता रहो, ए महेश, ए ओ तू, रुख जाओ, मैं कहती हूँ रुख जाओ, अरे बापरे भागो, अरे भागो, अरे भागो, मेरे बेटे को रुला कर भाग रहा हो, अभी मज़ा चखाती हूँ तुम लोगों को, और तू भी, उन बदमाश लड़कों के बिना खेल नहीं सकता क्या, पतंग लेकर क्यूं आया, आज से तेरा खेलना एकदम बन, तेरे पिताजी को आने दे, सब बताती हूँ उनको, फिर मैं तेरा क्या हाल करती हूँ तू देख, गड़ चल, महेश, ओ महेश, क्या है मा, यहां आओ जरा, चोड़ दो, चोड़ दो मा, मा चोड़ दो बहुत दर्द हो रहा है, अरे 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 छोड़िये इसे, अरे भाबी जी, अरे यह क्या कर रहे हैं आप, आखर आप इसे मार क्यों रही है, और क्या करूं, इस लड़के की वज़े से, आज किसी ने मुझे बहुत भला बुरा सिनाया, अब मैं क्या कहूं आपसे, अरे भाबी जी, मैं नीलू का पिता हूँ, मैं आपसे कहता हूँ, कि इसमें महेश का कोई भी दोश नहीं है, अरे पच्चों के बीच को कोई इतना मारे, ये ठीक नहीं है, महेश, क्यों रे, तुम्हारे पिता जी का है, बाहर, बाहर गए है, काली मंदर में बैठे हैं, चलो उनके पास चलते हैं, आओ, ची, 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 ये तो एक अभी शाप बन गया है, रतन सेट के घर में डाका, इतना पहरा होने के बावजूद उसके घर में डाका, अरे देखने में तो वो बड़े भयांकर लगते हैं, साब समझ गया हूँ मैं, अब चंदरु सेट के घर भी डाका पढ़ने वाला है, बिल्कुल सही कह रहा है, आप ये तो बहुत बड़ा अन्याय है, अरे भगवान कब किस से मूँ फेर ले कोई नहीं कह सकता, सही कहा, अरे इसका नाम लिया और ये आ गया, क्यों भाई, सुना है अब तुम्हारे घर में डाका पढ़ने वाला है, ठीक सुना है तुमने, इस हो, उसने आज तक कभी किसी का भला किया है, जो आज करेगा, बेकार में बोलके मूँ खराब किया, सही कहा, तुम्हें भेज कर मैंने ही भूल कर दी, अब क्या होगा कौन जाने, अरे चाचा, डाकु दिखते कैसे हैं, वो बड़े भयानक दिखते हैं, ये इतनी बड़ी- मुझें, मूँ पे काला कपड़ा, माथे पर इतना बड़ा काला टीका, बड़े-बड़े बाल, काले रंग की पगड़ी, कमर में लटकी तलवार, और हाथ में इतना बड़ा सा भाला, और मैंने सुना है, कि जिसने ये डाका डाला है, उसके सरदार की बहुत लंबी बाबा, मुझे टाकू को देखना है, तुम अभी बच्चे हो, बड़ों के बीच में तुम्हें बोलने की जरुरत नहीं है, जाओ घर जाओ, हाँ बिटा महिश, जाओ, अब तुम घर जाओ, ठीक है, मैं घर जाता हूँ चाचा, ओ चाचा, कौन, कौन है, ओ, तुम हो, तुम तीनों इस वक्त यहाँ, क्या बात है, सुनो चाचा, हम डाकू को पकड़ेंगे, अब गाओ की लोगों को बोल दीजिए, गाओ के सारे लोग जो नहीं कर पाए, अब ये करने चला, इतने बड़े से, रतन सेन, जिसके पास इतने लठेत है, वो तक कुछ नहीं कर पाया, और ये लोग आए हैं, बड़े ड़क्यात को पकड़ने, ना पिद्दी, ना पिद्दी का शोर्बा, आए हैं, हाँ देखो चाची, हम लोगों को छोटा समझ कर कम मत समझ है, हम लोगों ने कहा कि हम डाखू को पकड़ेंगे, तो पकड़ कर ही रहेंगे, हाँ मा, सब लोग जो नहीं कर पाते, वो महेश भरिया कर लेते हैं, ए, तू चुपरे, जादा होशार बनने की कोशी मत कर, अहां, हां, क्या कर रही हो, महेश जो करना चाहता है, पहले उसे करने तो दो, हाँ, जो तुम्हें अच्छा लगे, वही करो, जब कुछ गलत हो जाए, तो मुझ से मत कहना, मैं कह देती हूँ, ठीक है, नहीं कहूंग लेकिन अभी तो अंदर जाओ, हां, तुम्ही बुगतना, सुनो चाचा, ध्यान से सुनो, आप जल्दी से दो-चार लोगों को लेकर गोशाला में छुप जाए, हम लोग जब चिलाएंगे, तो आप लोग लाटी डंडे लेकर उन पर थूट पढ़ना, ठीक है बेटा, मैं अभी जाता हूँ, चलो चलो, अब जल्दी से घर चलते हैं, वहाँ पर बाकी सारी विवस्थाएं भी तो करनी है, हाँ, चलो चलते हैं, जल्दी जल्दी, देखो, आगे वो लोग, सब तयार हो जाओ, अरे नीलू, पकेत मुझे मार देंगे, तो मैं तेरे पिताजी से मिल भी नहीं पाऊंगी अरे मरने से पहले मैं उनके चरण की धूल ले लेना चाती हूँ नहीं तो मुझे नरक में भी जगा नहीं मिलेगी है भगवाल ओहो चाची ज़रा चुप रहो ना हाँ मा ज़रा चुप रहो तो यह जी तुम काओ यह लोग मुझे मार देंगे इन बच्चों की बात मान कर हमने कितनी बड़ी भूल की ए महेश ए नीलू मुझे बचाओ रहे यह लोग मार डालेंगे मुझे एए चुप एक दम चुप जो कुछ भी है चुप चुप मुझे दे दे नहीं तो यह देखा है ना सीधे स्वर्ग लोग पहुंचा दूंगा बोल रहा हूंते इतनी देर क्यों कर रहे हो चल दे से अपार हो और मेरी बाली अटक गई है ए बच्चा ए चल बाली उतार के दे हां हां चा रहा हूं महेश भाया मुझे देख नहीं रहा जड़ा इधर आओ तो हां आता हूं ए जड़ा अपनी मशाल तो देना यह लो लो जल दे जल दे अरे मेरा कान काट लेगा गया एक दम चुपचा बैट महेश भाया मशाल थोड़ी सी पीछे कीजिए ना हाहा करता हूं यह तो खुल ही नहीं लाओ देखो जरा यह देखो अरे बाप्रे के साथ क्या हो रहा है तो किस्ले लगा दीयागा पढ़ गया है जोगे तो गए है अरे जोलो चलो मारो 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 शिविदत कल मैंने इसकी बुद्धी के साथ इसका साहस भी देखा सच में महेश के कारण हम सभी लोग बच गए महेश की शादी तक मैं जिन्दा रहूंगी के नहीं क्या पता इसलिए ये बाली का जोड़ा मैं आपको दे देती हूँ ये मेरा उपहार समझ कर महेश की पत्नी को दे दीजेगा वैसे मैं हर किसी को उपहार देती भी नहीं हूँ ठीक दे दूँगा मैं मा, क्या मैं महेश भाया के साथ पतंग उड़ाने जा सकता हूँ हां हां जरूर जा सकते हो बेटा पूछने की क्या बात है चलो महेश भाया चलो निलू आया है बीरू प्यारा जो है दोस्त हमारा आईडिया मस्त लगाता है जट से काम बनाता है हल्लम गुल्ला शोर मचा के सब को बड़ा सताता है हलं गुल्ला शोर मचा के सब को बड़ा सताता है देना चे हो उचल चोटा बीरबल, बीरबल, चोटा बीरबल